Hello everyone, welcome to GS Tank. GS Tank में आपका बहुत बहुत स्वागत है और Polity के भी इस क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं फिलहाल डेवलपमेंट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान के विकास के बारे में, जिसमें कल हमने क्वींस रूल या फिर क्राउन रूल के सात अलग-अलग एक्ट्स के बारे में देखा था। ठीक है, जहाँ पे पहला था अठारह सौ अंठावन का एक्ट, फिर आया अठारह सौ इकसठ का एक्ट, फिर आया अठारह सौ बानवे का एक्ट, फिर आया उन्नीस सौ नौ का एक्ट, फिर आया उन्नीस सौ उन्नीस का एक्ट, फिर आया उन्नीस सौ पैंतीस का एक्ट और आखिरी में इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट आया उन्नीस सौ सैंतालीस का। तो यहाँ तक कल हमने पूरा कंप्लीट कर लिया था। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर पिछला देख लीजिए, आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं Constituent Assembly, जिसको बोलते हैं संविधान सभा। ठीक है, तो आज पूरा क्लास इसी पे बेस्ड रहेगा, पूरा क्लास संविधान सभा पे ही बेस्ड रहेगा, पूरा कंप्लीट थ्योरेटिकली चलेंगे हम लोग। ठीक है, और पहले सबसे पहले देखेंगे कि इसका, अ, हिस्ट्री क्या है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, कि कैसे कैसे संविधान सभा आया और इसका हिस्ट्री क्या रहा। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं first of all, it was demanded by Bal Gangadhar Tilak in 1895 through Swaraj bill और कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ इंडिया बिल। ठीक है, इस सबसे पहले क्या हुआ कि जो संविधान सभा का मांग था वो सबसे पहले किया किसने? बाल गंगाधर तिलक ने। लेकिन ये अनऑफिशियल था, ये ऑफिशियल नहीं था, जिसमें जो मांग हुआ वो स्वराज बिल या फिर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया बिल के थ्रू किया गया। कब? अठारह सौ पंचानवे में, जो कि पहला मांग था। ठीक है, दूसरा, इसके बाद क्या हुआ, आफ्टर that in 1934, 1934 में क्या हुआ, M N Roy gave idea about constitutional assembly and demanded for this. 1934 में क्या हुआ कि जो एम एन रॉय थे, एम एन रॉय कौन थे? तो एम एन रॉय वही हैं जो सीपीआई के फाउंडर हैं। सीपीआई कहने का मतलब है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, उसी के ये फाउंडर हैं। तो इन्होंने क्या किया कि संविधान सभा का आइडिया दिया और उन्नीस सौ चौंतीस में ही इसकी मांग भी की। ठीक है, अगला उन्नीस सौ पैंतीस में क्या हुआ कि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है उसने भी संविधान सभा का मांग किया। ठीक है, लेकिन सक्सेस नहीं मिला और ये नहीं बन पाया। ठीक है, उन्नीस सौ पैंतीस में भी कांग्रेस ने डिमांड किया था बट ये बन नहीं पाया। अगला, सी राजगोपालाचारी नाम तो आपने सुना ही होगा, C Rajagopalachari again demanded about Constituent Assembly on fifteenth November 1939। मतलब सी राजगोपालाचारी ये वही है जो कि स्वतंत्र भारत के पहले और अंतिम गवर्नर जनरल थे, ठीक है। तो इन्होंने 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचालीस को एडल्ट वोट्स, ठीक है, या फिर इसी को बोल सकते हैं हम लोग एडल्ट फ्रेंचाइज, इसके बेसिस पे संविधान सभा का मांग की, ठीक है। और इसको ब्रिटिशर्स ने अगस्त 1940 में एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। तो यहां ऑफिशियली जो है सो एक्सेप्ट कर लिया गया Constituent Assembly को, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ कि जो Cripps mission, Cripps mission came on 24 March 1942 and Gandhi ji said it was a post dated cheque. Cripps mission का जो आगमन हुआ वो कब हुआ? 24 मार्च 1942 में। लेकिन इसको रिजेक्ट करने का कारण ये था कि ये इमीडिएट इंडिपेंडेंस के फेवर में नहीं था, ठीक है, जिसके कारण गांधी जी ने यह भी इसके बारे में कहा कि it was a post dated cheque, ठीक है। और एक क्वेश्चन ये है कि क्रिप्स मिशन का अपॉइंटमेंट यानी नियुक्ति किसने किया था? तो वो किए थे उस समय के जो ब्रिटिश पीएम थे जिनका नाम था विंस्टन चर्चिल। ये वही विंस्टन चर्चिल है जिसने महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर कहा था, ठीक है। अगला, on 24 March 1946 cabinet mission arrived in India. और 24 मार्च 1946 को क्या हुआ कि जो कैबिनेट मिशन है वो भारत आगमन, कैबिनेट मिशन का भारत आगमन हो गया संविधान के निर्माण के लिए, ठीक है। और अगर पूछा जाए कि कैबिनेट मिशन को भेजा किसने था, तो वो भेजा था ब्रिटेन के उस समय के पीएम थे क्लीमेंट एटली। और इसके बारे में हमने कल भी चर्चा किए थे कि ये वही क्लीमेंट एटली हैं जो स्वतंत्रता के समय ब्रिटिश के प्रधानमंत्री थे, ठीक है। तो ये रहा गया आपका पूरा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड Constituent Assembly के बाद। इसके बाद देखेंगे कि इसमें और क्या-क्या पॉइंट्स हैं और कैसे कैसे संविधान का निर्माण होता है, कब कभी क्या-क्या इंप्लीमेंट होता है इसमें, वो इसके आगे देखते हैं। बात करते हैं अगला पॉइंट का, तो इसमें है कि cabinet mission took place consisting of 3 members. तो टोटल कैबिनेट मिशन में कितने लोग थे? 3 लोग थे। कौन-कौन थे? पहला थे सर स्टेफोर्ड क्रिप्स, दूसरे थे एवी अलेक्जेंडर और तीसरे थे पैथिक लॉरेंस। ये तीनों थे। ये वही स्टेफोर्ड क्रिप्स हैं जो क्रिस, क्रिप्स मिशन के चेयरमैन थे, ठीक है। और जो पैथिक लॉरेंस है ये कैबिनेट मिशन के चेयरमैन थे, ठीक है। और इन्होंने ही कहा था कि भारत में संविधान सभा होनी चाहिए। ये बात किसने कही थी? पैथिक लॉरेंस ने। ठीक है, अगला पॉइंट, फॉर्मेशन ऑफ प्रोविजनल और interim government took place on the basis of cabinet mission. और कैबिनेट मिशन के आधार पर ही अंतरिम सरकार का गठन किया गया। ठीक है, अंतरिम सरकार का गठन किया गया किसके बेसिस पे? तो कैबिनेट मिशन के बेसिस पे। ठीक है, अगला point, the members of Constituent Assembly met for the first time on 9th December 1946। अगला पॉइंट कह रहा है कि जो संविधान सभा के जो मेंबर्स थे वो पहली बार कब मिले थे? 9 दिसंबर 1946 को। कहां पे मिले थे? तो दिल्ली के सेंट्रल हॉल में। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि पहला मीटिंग कहां पे हुआ था संविधान सभा का, तो उसका यही है कि सेंट्रल हॉल दिल्ली में हुआ था। और कितने मेंबर्स थे? 207 मेंबर्स थे उसमें। जो पहला मीटिंग हुआ था उसमें 207 मेंबर्स थे। क्लियर है? अगला, the first chairman of constitutional assembly was doctor Sachchidanand Sinha. और संविधान सभा के जो पहले अध्यक्ष थे, जिन्होंने पहले बार अध्यक्षता की थी संविधान सभा के, वो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ठीक है, जो कि टेम्पररी थे। ये बात याद रखिएगा, अगर पूछता है कि पहले चेयरमैन कौन थे तो सच्चिदानंद सिन्हा थे, जो कि टेम्पररी थे। अगला point, on eleventh December 1946 doctor Rajendra Prasad became permanent chairman on the recommendation of JB Kripalani. ठीक है, तो इस पॉइंट के कहने का मतलब है कि जो दूसरा मीटिंग हुआ था संविधान सभा का वो हुआ था 11 दिसंबर 1946 को, जिसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अध्यक्ष बनाना, बनाया गया था। यहाँ पे था कि सच्चिदानंद सिन्हा अस्थायी अध्यक्ष थे, लेकिन 11 दिसंबर को दूसरी मीटिंग में राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी चेयरमैन बना दिया गया। ठीक है, और किसके सिफारिश पे? डॉक्टर जेबी कृपलानी के सिफारिश पे। ये वही जेबी कृपलानी हैं जो भारत के स्वतंत्रता के समय इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे। ठीक है, अगला, अब कुछ पॉइंट्स है, छोटा-छोटा पॉइंट्स है, जो कि संवैधानिक सलाहकार कौन थे। ठीक है, तो संवैधानिक सलाहकार की बात करें तो वो थे बी एन राव। ठीक है, अगला पॉइंट, उसका जो उपाध्यक्ष यानी वाइस प्रेसिडेंट कौन थे, तो एच सी मुखर्जी, हरीश कुमार मुखर्जी और वी टी कृष्णमाचारी। ये आप बहुत कम पढ़ेंगे लिखा हुआ, सिर्फ मतलब मैक्सिमम जगह सिर्फ एच सी मुखर्जी ही लिखा हुआ है, लेकिन जो वाइस प्रेसिडेंट थे वो दोनों थे, एच सी मुखर्जी भी थे और वी टी कृष्णमाचारी भी थे। ठीक है, अगला जो इसके सचिव थे, सेक्रेटरी, वो कौन थे? एच बी आर अयंगर। ठीक है, एच बी आर अयंगर इसके क्या थे? सचिव थे। ठीक है, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए।
एम्बलेम ऑफ Constituent Assembly, मतलब जो संविधान सभा है उसका प्रतीक, उसका प्रतीक क्या था? हाथी, एलिफेंट। ठीक है, अगला, initially total number of members in constitutional assembly was 389। मतलब स्टार्टिंग में जो संविधान सभा के जो मेंबर्स थे वो कितने थे? 389, 389 लोग थे। ठीक है, in which those 292 was from British province, 93 from Indian province and 4 from chief commissionaries province. ठीक है, इसमें क्या था कि 292 जो थे वो कहां से थे? ब्रिटिश प्रांत से थे। ठीक है, 93 जो थे वो थे भारतीय प्रांत से। ठीक है, और 4 जो थे वो थे चीफ कमिश्नरीज प्रोविंस से। चीफ कमिश्नरी प्रोविंस उसको कहा जाता है जिस प्रोविंस पे लेफ्टिनेंट गवर्नर का डायरेक्ट कंट्रोल नहीं होता है। ठीक है, तो बात करते हैं ये चार कौन-कौन थे, तो जिसमें पहला था दिल्ली, दूसरा था अजमेर, तीसरा था Coorg, C W R G Coorg, और चौथा यहां पे लिख दे रहे हैं बालूचिस्तान, बलोचिस्तान। तो कौन कौन था? दिल्ली था, अजमेर जो कि राजस्थान का पार्ट है, तीसरा कुर्ग जो कि कर्नाटक में है, और चौथा बलूचिस्तान जो कि पाकिस्तान में। ठीक है, क्लियर है इतना। अगला, थर्ड मीटिंग, मतलब संविधान सभा का third meeting took place on 13th December 1946 in which Pandit Jawaharlal Nehru asked for objective resolution which eventually accepted on 22nd January 1947 by Constituent Assembly. कहने का मतलब है कि जो तीसरा मीटिंग हुआ था संविधान सभा का वो हुआ था 13 दिसंबर 1946 को, जिसमें जवाहरलाल नेहरू जी ने पहली बार ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन की मांग की थी, मतलब उद्देश्य प्रस्ताव की मांग की थी, जो कि अंततः 22 जनवरी 1947 को एक्सेप्ट कर लिया गया। ठीक है, और यही आगे चलकर क्या बना? प्रियम्बल बना, जिसको हिंदी में प्रस्तावना बोलते हैं। अब प्रियम्बल बना, ठीक है, यहाँ पे, लेकिन प्रियम्बल जो बना उसको हम, उसका डिटेल्स चर्चा हम जब आर्टिकल 32 पढ़ेंगे वहां पे करेंगे। ठीक है, फिलहाल इसमें इतना ही समझिए कि प्रियम्बल बन चुका है। ठीक है, अगला point, an election took place in 1946 for Constituent Assembly in which only elected members of legislative council, legislative assembly sorry, participated, not general public. कहने का मतलब है कि 1946 में एक आम चुनाव हुआ था, ठीक है, जिसमें संविधान सभा का चुनाव हुआ था, ठीक है, जिसमें विधानसभा के जो निर्वाचित सदस्य थे उन्होंने भाग लिया था। इसमें जनरल पब्लिक मतलब आम लोग ने भाग नहीं लिया था, ठीक है। अगला है, one member from constituent assembly was allotted for every ten lakh population. इसमें कहने का यह मतलब है कि संविधान सभा का जो एक मेंबर है वो प्रत्येक दस लाख लोगों पे अलॉट किया गया है, ठीक है। इतना पॉइंट क्लियर है। अगला पॉइंट कहता है कि on 26 November 1949 constitution of India passed and adopted by constituent assembly. कहने का मतलब है कि 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को पारित किया गया और इसको एडॉप्ट किया गया किसके द्वारा? संविधान सभा के द्वारा, ठीक है। और इसी दिन को, इसी दिन को क्या हुआ? Article 5, 6, 7, 8, 9, 60 and 324 were imposed. मतलब इसी दिन आर्टिकल 5, 6, 7, 8, 9, 60, 324 को लागू कर दिया गया। अब ये सब है क्या? तो 5, 6, 7, 8, 9 ये तो सिटीजनशिप से रिलेटेड है, ठीक है। जो आर्टिकल 60 है ये प्रेसिडेंट से रिलेटेड है और आर्टिकल 324 जो है सो पब्लिक सर्विस कमीशन से रिलेटेड है। तो इसका चर्चा हम लोग आगे करेंगे जब कंप्लीट आर्टिकल्स पढ़ेंगे तो, ठीक है। तो इसी दिन संविधान को पास किया गया, मतलब पारित किया गया और एडॉप्ट भी किया गया, ठीक है। और चूंकि ये 5-6 आर्टिकल को इंपोज किया गया था, इसीलिए इस दिन को आंशिक रूप से संविधान को लागू भी किया गया था, ठीक है, ऐसा माना जाता है। अब अगला पॉइंट है कि कुल खर्च कितना आया संविधान बनाने में, तो एग्जैक्ट फिगर है तिरसठ लाख छियानवे हजार सात सौ उनतीस, ठीक है। कहीं कहीं आप पढ़ेंगे तो अप्रोक्स सिक्सटी फोर लैक्स लिखा रहता है, ठीक है। अगला, कुल समय कितना लगा, टोटल टाइम, तो दो साल ग्यारह महीना और अट्ठारह दिन लगा है, ठीक है। और इसी में टोटल ग्यारह कॉन्फ्रेंस मतलब ग्यारह अधिवेशन बैठक जिसको बोलते हैं वो हुआ, और एक सौ चौदह दिन तक डिबेट बहस चला, जिसमें जो सातवां अधिवेशन है उसमें जो मेंबर्स थे वो महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि दिए थे, ठीक है, मतलब ट्रिब्यूट टू महात्मा गांधी, ठीक है, किसमें, सातवां अधिवेशन में, ठीक है। अगला।
National song and anthem was adopted on 24 January 1950। तो राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत दोनों को कब अडॉप्ट किया गया था? 24 जनवरी 1950 को। इसके बाद ऑन 24 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950 को ही last meeting of constituent assembly हुआ था, मतलब लास्ट मीटिंग हुआ था जिसमें दो सौ चौरासी मेंबर्स ने साइन किया था और एक्सेप्ट भी किया था। बात समझ में आ गई? अगला, Constitution of India was implemented on 26 जनवरी 1950 और फाइनली 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान को लागू कर दिया गया। ठीक है, अगला, members of different parties in constituent assembly. तो संविधान सभा में और अलग-अलग, अ, पार्टीज के भी मेंबर थे, जैसे कांग्रेस के थे 208 मेंबर्स, मुस्लिम लीग के थे 73 मेंबर्स और जो अन्य पार्टीज थी उसके थे 15 मेंबर्स। ठीक है, और एक चीज और इसमें था कि 26 नवंबर को क्या मनाया जाता है? संविधान दिवस। और कहीं-कहीं क्वेश्चन ये भी पूछता है कि ये 26 जनवरी 1950 को लागू क्यों किया गया, तो इसके बाद कुछ ऐसा है कि 26 जनवरी 1930 को पहली बार स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। ठीक है, इसी, इसीलिए 26 जनवरी 1950 को, मतलब 26 जनवरी डेट चुना गया था किसके लिए? इसको इंप्लीमेंट करने के लिए संविधान को। ठीक है, तो फिलहाल आज पहला पार्ट रहेगा ये संविधान सभा का, तो इसके लिए कुछ कुछ टॉपिक्स इसमें बच गया है, मतलब छोटा छोटा टॉपिक्स है, जैसे ड्राफ्टिंग कमेटी है और कितने लेडीज मेंबर इसमें थे और क्या क्या हुआ है, थोड़ा थोड़ा छो-, छोटा सा टॉपिक बचा हुआ है, तो इसको कल कवर करने की कोशिश करेंगे। तो उम्मीद करते हैं कल कंप्लीट हो जाएगा पूरा संविधान सभा। उसके बाद हम लोग आएंगे पार्ट्स पे, जिसको भाग कहते हैं। ठीक है, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। और यदि किसी भी तरह की परेशानी, कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर हमें बताइए। ठीक है, thank you so very much.